बहुत ही टेस्टी साबूदाने वड़े की रेसिपी। इसको आप खुद खाइए, मेहमान को खिलाइए, इससे अच्छा स्नैक्स हो ही नहीं सकता। ये बहुत ही टेस्टी, स्वादिष्ट और लजीज हमारा sabudana vada है दोस्तों। आप इसे बनाइए, मैं आपको बताती हूँ। मैं एक कटोरी साबूदाना ली हूँ और जिसको तीन चार बार एकदम बढ़िया से धो ली हूँ और इसको पानी सब निकाल दी हूँ। निकालने के बाद इसमें हम आधा कटोरी पानी डाल के चार से पाँच घंटे के लिए मैं जिस कटोरी से साबूदाना ली थी उसी से आधा कटोरी पानी लेके चार से पाँच घंटे के लिए हम इसको ढक के रख देंगे। हमारा आठ से दस आलू है जिसको मैं दो सीटी लगा के उबाल ली हूँ। ये हमारा आलू अब उबल रहा है दोस्तों। ये मसाला मेरा एक चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, क्वार्टर स्पून अजवाइन, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच धनिया और डेढ़ चम्मच नमक। ये मैं आलू और मेरा ढाई सौ ग्राम साबूदाना है इसके माप से। इसमें हम एक चम्मच अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची का पेस्ट और ये मेरा मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ दोस्तों। ये मेरा धनिया पाउडर डाल रही हूँ दोस्तों। अब ये हमारा जीरा है और अजवाइन, नमक और हल्दी, ये सारे मसाले हम साबूदाने में डाल के और बहुत बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। यह हमारा सारे मसाले में मिक्स कर ली दोस्तों। इस और ये मैं बताना भूल गई थी, ये देखिए मेरे हाथ में कैसे साबूदाना एकदम बढ़िया से दबाने पे एकदम फिसल जा रहा है। तो ये मेरा साबूदाना बहुत अच्छे से फूल गया है। ये मैं सारे आलू को छील लूँगी। और ये हमारा आलू बहुत गर्म है और मेरा बर्तन साबूदाना का मसाला वाला बड़ा है, इसलिए मैं एक साइड साबूदाना करके उसमें सारे आलू डाल के गिलास के मदद से मीस लूँगी। ये हमारा आलू गरम गरम है, इसलिए मैं गिलास से ऐसा दबा दबा के मीस लूँगी ताकि हमारे साबूदाने का एकदम बढ़िया वाइंडिंग हो जाए। और आलू मिलाने से हमारा साबूदाना चटक भी हो जाएगा और उसका डिजाइन भी आएगा एकदम बढ़िया से, दाने दाने जो साबूदाने हैं वो मिक्स हो जाएगा हाथ से बनाने पर गोल गोल। और देखिए मैं गिलास से अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और ये बहुत ही टेस्टी हमारा साबूदाने वड़े की रेसिपी बनने वाली है दोस्तों। ये सारा साबूदाना और आलू हाथ से हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारा एक तैयार हो गया साबूदाने वड़े का रेसिपी। अब इसको कुरकुरा करने के लिए एक कटोरी मूंगफली जिसको मैं भून ली हूँ और इसको हम दरदरा पीस लूँगी। इससे हमारा क्या होगा, जो साबूदाने का मसाला है बहुत ही, देखिए मैं मिला दे रही हूँ, इससे हमारा बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा sabudana vada.
और ये बहुत ही टेस्टी होगा। आप इसको बनाइएगा ज़रूर और इसी तरह से बनाइएगा जैसे मैं बता रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार होने वाला है। अब आप गोल गोल ऐसे रोल करके और हाथ थैली पे रख के आप दबा लेंगे और इसी तरह आप सारा साबूदाना धीरे धीरे बना लेंगे तो आपका टाइम बचेगा। अब कढ़ाई भी मैं चढ़ा दी हूँ, तेल भी हमारा गर्म हो गया है। आप, मैं तो मीठा तेल ली हूँ, आप चाहे जो भी, जो आपको पसंद है वो तेल लीजिएगा। और ऐसे ही गोल गोल बना के हम सारा अपना साबूदाना धीरे धीरे डाल के हम तलेंगे। अब ये मेरा बन गया दोस्तों, ये गोल गोल। आप इसी तरह से शेप दीजिएगा। अब मेरा कढ़ाई भी गरम है और ये साबूदाना मैं डाल दूँगी। और एक साथ ज़्यादा वड़े नहीं डालते हैं दोस्तों, तीन ही चार डालते हैं, नहीं तो ये कैसा है साबूदाना चिपकता है तो ये आपस में चिपक जाएगा। और एक तरफ लाल हो जाए तभी दूसरी तरफ पलटिएगा ताकि आपस में ये चिपकेगा नहीं। और साबूदाना को इसी तरह बारी बारी से हम तल लेंगे। ये हमारे देखिए साबूदाने को मैं कैसे तल रही हूँ। और कढ़ाई तो गरम ही चाहिए और बाद में मीडियम फ्लेम कर दीजिएगा। फिर इसके बाद हमारा इसी तरह एकदम क्रिस्पी मज़ेदार sabudana vada बन के तैयार हो जाएंगे और खाने में उतने ही टेस्टी है दोस्तों। एक बार आप बनाइएगा ज़रूर। ये हमारे साबूदाने सारे मैं धीरे धीरे इसी तरह करके मैं तल ले रही हूँ। मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी दबाना ना भूलिएगा। और इसी तरह sabudana vada की रेसिपी बना के खाते रहिए, अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कीजिए। और दोस्तों ये बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी लाजवाब sabudana vada की रेसिपी है। इसको हरी चटनी मीठी चटनी के साथ आप ज़रूर खाइएगा और बताइएगा कि कैसा बना। ये मेहमानों को भी बहुत पसंद आएगा। और मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।